डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कुंभ यानी कि एक्वेरियस के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि यह वीडियो है कुंभ के आने वाले हफ्ते के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह कुंभ के लिए? जो मेरा साप्ताहिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा नवग्रहों में से सबसे तेज चलते हैं। हर सवा दो से ढाई दिन में उनका राशि परिवर्तन हो जाता है। तो स्वाभाविक तौर से एक हफ्ते में वो अलग-अलग भावों में जाते हैं, अलग-अलग राशियों में जाते हैं, अलग-अलग ग्रहों से उनकी युति होती है, योग बनते हैं। तो जो मेरा साप्ताहिक राशिफल होता है वो इसी चीज़ पे आधारित होता है कि वो किस-किस भाव में रहेंगे, क्या उनके पोजीशन होंगे, क्या उनके योग बनेंगे। कहाँ से देखिए राशिफल? लग्न राशि और चंद्र राशि से अलग-अलग राशिफल नहीं बन सकते। मेरा हमेशा से मानना है कि अगर आपको अपना लग्न कंफर्म है, आप लग्न से देखेंगे आपको बहुत रिलेटेबल रिजल्ट मिलेंगे। जिनको अपना लग्न कंफर्म नहीं है या जो चंद्र राशि से ही ऑब्जर्व करना चाहते हैं वो भी गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी अवश्य बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण वीडियो का। 26 जून 2023 को चंद्रमा आपके अष्टम भाव में यानी कि कन्या में रहेंगे और 28 जून सुबह के 3 से 4 बजे तक उनका प्रवास यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का अष्टम में आना अच्छा नहीं होता। यहाँ पे चंद्रमा पीड़ित होते हैं, एक अनिश्चितता का भाव व्यक्ति में आता है, गलत निर्णय वो ले सकता है। चंद्रमा मन के कारक हैं, चंद्रमा मनसो जातः वेद भी कहते हैं। तो जब मन ही अष्टम भाव में है यानी कि एक अनसर्टेनिटी जीवन में रहेगी। इसलिए हफ्ते के शुरुआती भाग में कोई भी बड़ा निर्णय लेने से अपने आप को दूर रखें, फाइनेंशियल निर्णय लेने से अपने आप को दूर रखें। इसके साथ ही घर में भी थोड़ा सा माहौल अच्छा रखें, अपनी वाणी पर बहुत नियंत्रण रखें, क्योंकि यहाँ से बैठकर चंद्रमा सीधा वाणी के स्थान को देखेंगे तो क्या कह जाएंगे, क्या उसके इम्प्लीकेशंस होंगे ये आपको भी नहीं पता होगा। तो जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा है। लग्न से अष्टम में है, लग्न के स्वामी से भी अष्टम में है, क्योंकि लग्न के स्वामी इस समय लग्न में ही बैठे हैं शनिदेव, और अभी अभी वक्री भी हुए हैं कुछ ही दिनों पहले। तो वैसे ही एक सेंसिटिव टाइम होता है और चंद्रमा भी अष्टम में है। तो हफ्ते का जो शुरुआती भाग है आपको थोड़ा सा धैर्य बनाकर चलना ही है, कुछ भी अचानक से निर्णय बिल्कुल नहीं लेना। बृहस्पति से छठे में है तो शकट योग बनता है, यानी कि चीज़ें डिले होती हैं, और अष्टम में भी है तो चीज़ें डिले होंगी ही। तो ये समझ जाइएगा कि अगर कुछ डिले हो रहा है तो उस पर आपका कोई ज़्यादा कंट्रोल होगा नहीं, इसलिए चीज़ों को अपने स्वाभाविक समय से आगे बढ़ने दीजिएगा। नवामसा के हिसाब से थोड़ा इमोशनल ज़्यादा रहेंगे और ये आपको तंग भी कर सकता है। कोशिश कीजिएगा कि ऐसे व्यक्ति से बातचीत करें जो थोड़ा बहुत आपको समझता है, जो थोड़ा बहुत आपकी सेंसिटिविटी को समझता है, क्योंकि इस समय आपको इमोशनल अपलिफ्टमेंट की आवश्यकता पड़ेगी ही। जहाँ तक दशांशा की बात है, जो लोग एजुकेशन संबंधित कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ में मैं यही कहूँगा कि पुरानी चीज़ों पर जाते हुए दिख रहा है इस टाइम पे। आपको पुरानी चीज़ों पर नहीं जाना और थोड़ा सोशल रहिएगा, अपने पार्टनर के साथ कहीं बाहर जाइएगा, डिनर पे जाइएगा, लंच पे जाइएगा, कुछ ऐसा कीजिएगा जो रोज़मर्रा की चीज़ों से हटके हो। वैवाहिक जीवन अगर बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही थी तो उनको ख़त्म करके एक नई शुरुआत करने का अच्छा मौका है। कभी-कभी जब बहुत सारा चीज़ें कंफ्यूज करने वाला हो जाता है, बहुत प्रॉब्लम बहुत सारी रिलेशनशिप में आ जाती है या वैवाहिक जीवन में आ जाती है, सबसे अच्छी चीज़ होती है कि एकदम एक नई स्टार्ट अपने रिलेशनशिप को दी जाए या वैवाहिक जीवन को दी जाए। उसके लिए जो समय है बहुत अच्छा है और यहाँ पे भी यात्रा के योग आपके अपने लाइफ पार्टनर के साथ बनते हुए दिख रहे हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, जिनको डायबिटीज़ है, हार्मोनल प्रॉब्लम है, दिक्कत बढ़ेगी। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक है, बस थोड़ा सा एक्टिव रहिए। आप क्रूशियल मोमेंट्स पे एक्टिव नहीं रहते, इसके कारण लाभ कोई और उठा के ले जाता है। बहुत कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट है स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए, और आने वाले टाइम में कोई कंपटीशन कम नहीं होने वाला, तो एक्टिव रहिए। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है। यात्रा के योग आपके अचानक से हफ्ते के शुरुआती भाग में बन सकते हैं। 28 जून सुबह के करीबन 3-4 बजे के आसपास चंद्रमा आपके नवम भाव में यानी कि तुला में आ जाएंगे और 30 जून सुबह के 11 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का नवम भाव में आना अच्छा होता है, क्योंकि अष्टम से निकल जाएंगे तो जो अष्टम की अनिश्चितता है, अष्टम का जो प्रभाव है वो कम हो जाएगा। अब यहाँ पे भी वो खैर अष्टम से तो निकल जाएंगे, लेकिन केतु के साथ आ जाएंगे, राहु केतु में फंस जाएंगे। राहु केतु के बीच में जब भी चंद्रमा आते हैं तो प्रभाव उन पर थोड़ा नकारात्मक पड़ता ही है, क्योंकि ग्रहण लगाते हैं। सूर्य और चंद्रमा दोनों पर ही राहु केतु ग्रहण लगाते हैं, तो उनके साथ होंगे। अब ये नवम भाव में है तो भाग्य का साथ तो आपको मिलेगा, लेकिन केतु के साथ है, घर के बड़ों से थोड़ी बहस हो सकती है, ऑफिस में बड़ों से थोड़ी यानी कि सीनियर से थोड़ी बहस हो सकती है। आपको ये प्रयास करना है कि जो हफ्ते का मध्य भाग है, आपको जब भी आप अपने से बड़ों से बात करें तो कम बात कीजिएगा और अपने टोन पर, अपने लहजे पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। एक अच्छी चीज़ ये है कि बृहस्पति की दृष्टि है, ये चीज़ों को सुधारेगी। बृहस्पति आपके धन स्थान के और लाभ स्थान दोनों के स्वामी हैं, यानी कि धन लाभ हो सकता है। और इसके साथ ही टेक्निकली क्योंकि बृहस्पति से केंद्र में है तो गजकेसरी योग भी बन रहा है। तो हाँ, राहु केतु की नकारात्मकता तो रहेगी, राहु केतु का प्रभाव तो रहेगा, फिर भी बृहस्पति का यहाँ पे साथ मिल गया तो जो नेगेटिविटी है उसको वो काटेंगे।
अच्छी चीज़ एक और है कि लग्न के स्वामी से भी नवम में है, तो यहाँ पे भी दिख रहा है कि कुछ ना कुछ भाग्य कार्य आपके साथ हो सकता है। तो राहु केतु का प्रभाव तो अवश्य रहेगा, लेकिन फिर भी उसमें काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी। तो हफ्ते का जो मध्य भाग है आपके लिए काफ़ी शुभ दिख रहा है। मंगल की दृष्टि भी रहेगी। अब मंगल आपके लिए क्या है? मंगल दसवें घर के स्वामी है और मंगल तीसरे घर के स्वामी है। अचानक से यात्रा के आपके योग बन सकते हैं। इसके साथ ही कार्य क्षेत्र में थोड़ा प्रेशर काम का ज़्यादा रहेगा। ये वो समय है जब कार्य क्षेत्र में आपके खिलाफ ऑफिस पॉलिटिक्स भी हो सकती है, थोड़ा बच के रहिएगा। नवामसा के हिसाब से कम्युनिकेशन क्लियर रखिएगा, थोड़ी टेंशन ज़्यादा इस टाइम पे रहा करेगी, उसको आपको बचना है, अपने आप को दूर रखना है। जहाँ तक दशांशा की बात है, जो लोग एजुकेशन या कम्युनिकेशन बेस्ड कार्य करते हैं, IT से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ में बेसिक्स पर काम करना है, वो एक दूसरे को समय देना हो, रोमांस हो, कम्युनिकेशन हो, इन सब चीज़ों पर काम करना है। वैवाहिक जीवन गुस्सा थोड़ा दिख रहा है, जल्दबाजी थोड़ी आपकी साइड से दिख रही है, वहाँ पे प्रॉब्लम होगी। सेहत के हिसाब से चेस्ट की प्रॉब्लम, गले की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, और थोड़ा रिवीजन पर ध्यान दीजिएगा, अपनी मानसिक सेहत पर ध्यान दीजिएगा और जो कुछ भी आपके पास रिसोर्सेस हैं उनका यूटिलाइजेशन कीजिएगा। वेट मत कीजिएगा कि हाँ अगले महीने मेरे पास ये आएगा तब मैं ये करूँगा। समय बहुत मूल्यवान होता है, तो समय पर ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान बली है, तो जैसा मैंने कहा धन का लाभ तो आपको हफ्ते के मध्य भाग में होता हुआ दिख रहा है। 30 जून चंद्रमा आपके दसवें स्थान यानी कि वृश्चिक में आ जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का दसवें स्थान में आना अच्छा होता है। यहाँ पर नीच के हो जाएंगे। अब नीच का ग्रह दसवें स्थान में, लाभ स्थान में, तीसरे घर में, छठे घर में अच्छा प्रभाव देता है। क्यों? आज का समय ऐसा है कि व्यक्ति साधारण होकर, भोला होकर नहीं चल सकता। जो व्यक्ति भोला होता है उसको लोग बहुत बेवकूफ़ बनाते हैं। तो यहाँ पे एक नीच के ग्रह का जब साथ मिल जाता है तो व्यक्ति कॉम्पिटिटिव होता है, उसके सामने कोई भी आ जाए वो उसको झेल लेता है, बल्कि उस कॉम्पिटिशन का मुंह तोड़ जवाब देता है। इसलिए आज के समय में नीच का ग्रह और ज़्यादा प्रभावशाली हो जाता है। डिपेंड करता है कहाँ बैठा है वो, क्योंकि दसवें घर में नीच का ग्रह यानी कि आप अपने करियर में बहुत कॉम्पिटिटिव रहेंगे। आपको कोई भी कार्य दिया जाए आप आराम से कर लेंगे। बस थोड़ा अपने फोकस पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि चंद्रमा मन के कारक होते हैं, नीच के हो रहे हैं। अच्छा खासा काम भी आपको मिला तो कभी-कभी आपका फोकस हट सकता है, उसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। अदरवाइज ये जो समय है कार्य क्षेत्र में बहुत अच्छा जाएगा। अच्छा, शनिदेव की दृष्टि भी है, क्योंकि लग्न के स्वामी है तो ये ठीक है, लेकिन शनिदेव तो शनिदेव हैं। जब भी उनकी दृष्टि चंद्रमा पर या योग चंद्र से होता है तो विषयोग बनता है। पुरानी बातों पे मत जाइएगा। और अगर आपके खिलाफ कोई कुछ कमेंट करता है जिसकी संभावना बन जाती है, कुछ लोग आपका मोराल डाउन करने के लिए आप पे कमेंट कर सकते हैं, उन लोगों को अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि जो निंदात्मक लोग होते हैं, अधिकतम जो निंदात्मक लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं आपसे डरते हैं, तब भी वो आपके खिलाफ निंदा, निंदात्मक शब्दों का उपयोग करते हैं। तो आपको इस समय में अपने कार्य पे फोकस करना है और निंदात्मक लोगों से, नेगेटिव लोगों से अपने आप को दूर रखना है कार्य क्षेत्र में स्पेशली, तभी आगे बढ़ पाएंगे। ये समय आपके लिए ठीक रहेगा।
आप अपनी तरफ से किसी भी गॉसिप का हिस्सा मत बनिएगा, पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल लाइफ हो, वो आपके विरुद्ध ही आगे यूज़ करी जाएगी। नवामसा के हिसाब से धन का लाभ हो सकता है और फ्यूचर प्लानिंग के लिए समय अच्छा है। दशांशा के हिसाब से जो लोग मैनेजमेंट संबंधित, फाइनेंस संबंधित, मार्केटिंग संबंधित कार्य करते हैं, लाभ होगा। जहां तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा सा बैलेंस ढूंढने का प्रयास करना पड़ेगा आपको। आपको प्रयास करना पड़ेगा कि चीज़ें एक्सट्रीम में ना जाएं। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक दिख रहा है, कम्युनिकेशन थोड़ी बेटर कीजिएगा और अच्छा हो सकता है। सेहत के हिसाब से आपको यदि कोई हार्मोनल प्रॉब्लम ऑलरेडी है, दिक्कत बढ़ेगी और आंखों की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी, चेस्ट की प्रॉब्लम भी तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा है, कोई एग्जाम आपका यदि पड़ता है हफ्ते के अंत में, बहुत अच्छा आपका जाएगा। सर्वाष्टक में तीसरा भाव अत्यंत बली है। अगर आप कुछ नया अपने जीवन में शुरुआत करना चाहते हैं, उसके लिए जो हफ्ते का अंतिम भाग है वो अच्छा है, क्योंकि वहाँ पर एक लॉजिकल थिंकिंग आपकी रहेगी जो आपको आगे बढ़ाएगी। उपाय के स्वरूप में आपको शनि चालीसा, हनुमान चालीसा का तीन तीन बार पाठ करके आपको हनुमान जी को खीर का भोग लगाना है और शनि देव को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण करने हैं। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।